नमस्कार, आज की खबर में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। बड़ी खबरों की शुरुआत करते हैं। शिक्षक स्नातक एमएलसी चुनाव के परिणाम जारी हो चुके हैं। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां एमएलसी चुनाव में बीजेपी ने फहराया परचम। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, शिक्षक स्नातक एमएलसी चुनाव के परिणाम जारी। एमएलसी चुनाव में बीजेपी ने फहराया परचम। गोरखपुर फैजाबाद स्नातक खंड चुनाव में बीजेपी जीती है। बीजेपी प्रत्याशी देवेंद्र प्रताप सिंह की जीत हुई है। सपा उम्मीदवार को 15 से ज्यादा मतों से हराया है। सपा प्रत्याशी करुणाकांत मौर्य नहीं कर सके कोई मुकाबला। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां शिक्षक स्नातक एमएलसी चुनाव के परिणाम जारी। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां परिणाम अब सामने आ चुके हैं। बीते दिन इसकी मतगणना करी गई और देर रात तक इसके परिणाम सामने आए और अब ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, गोरखपुर फैजाबाद स्नातक खंड चुनाव में बीजेपी जीती है। और इस खबर पे हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार दिवाकर मिश्रा जुड़ चुके हैं। दिवाकर जी, बीजेपी ने इस बार भी परचम लहराया है और सपा प्रत्याशी कुछ अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सके, क्या कुछ जानकारी है? सभी जगह के जो परिणाम है वो सामने आ चुके हैं।
जी शिखा, बिल्कुल सही कहा आपने कि भारतीय जनता पार्टी ने Uttar Pradesh के विधान परिषद की खंड स्नातक और शिक्षक कोटे की जो 5 सीटों पे चुनाव हुआ था उनमें परचम लहरा दिया है। इनमें 5 में से 4 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी ने विजय प्राप्त की है और एक सीट पर निर्दलीय प्रत्याशी ने विजय प्राप्त की है, जबकि समाजवादी पार्टी किसी भी सीट पर जीत हासिल नहीं कर सकी। आपको बता दें शिखा कि जो ये खंड स्नातक की 3 सीटें और शिक्षक कोटे की 2 सीटों पर 30 जनवरी को मतदान हुआ था, जिनमें उन्नाव कानपुर स्नातक एमएलसी सीट से बीजेपी के अरुण पाठक जीते हैं, जबकि झांसी इलाहाबाद शिक्षक एमएलसी सीट पर भाजपा के ही बाबूलाल तिवारी निर्वाचित घोषित हुए हैं, जबकि गोरखपुर फैजाबाद खंड स्नातक एमएलसी सीट पर बीजेपी प्रत्याशी देवेंद्र प्रताप सिंह और जबकि कानपुर शिक्षक खंड एमएलसी में निर्दलीय राज बहादुर सिंह चंदेल को जीत मिली है, जबकि बरेली के खंड स्नातक में जयपाल सिंह व्यस्त जो भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं, उन्होंने लगातार तीसरी बार ये विजय प्राप्त की है। आपको बता दें शिखा की ये 30 जनवरी को इसके लिए मतदान हुए थे और 1 फरवरी को सुबह से इसमें गिनती शुरू हुई थी।
जी
देर रात इसके चारों के परिणाम, पांचों सीटों के परिणाम हासिल हुए हैं। एक बात और आपको मैं बताना चाहूंगा कि समाजवादी पार्टी को बड़ा झटका इसलिए ये माना जा रहा है क्योंकि Uttar Pradesh की विधान परिषद में 100 सीटें हैं और जिसमें 81 सीट में भारतीय जनता पार्टी का कब्जा है।
जी
सपा के मात्र 9 सदस्य हैं। सपा को विपक्ष की कुर्सी बचाने के लिए एक सीट चाहिए थी, यानी जितना भी सीट होती है उसकी 10% सीट अगर आपके पास है तभी आप मुख्य विपक्षी दल की भूमिका में रह सकते हैं।
जी
लेकिन समाजवादी पार्टी एक सीट भी नहीं जीत पाई, इसलिए उसको मुश्किल है कि मुख्य विपक्षी दल की कुर्सी मिले। और इस तरह से आप देखेंगे तो विधान परिषद के स्नातक और शिक्षक कोटे की सीट पर तगड़ा झटका समाजवादी पार्टी को मिला है, जबकि भाजपा ने अच्छी बढ़त दर्ज की है। जी शिखा।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार दिवाकर मिश्रा जी जुड़े हुए थे। तो शिक्षक स्नातक एमएलसी चुनाव के परिणाम जारी हो चुके हैं, जहां बीजेपी ने परचम फहराया है और 5 में से 4 सीटों पर कब्जा जमा लिया है। रुक करते एक और बड़ी खबर की तरफ। कानपुर से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां शिक्षक स्नातक एमएलसी चुनावों की मतगणना का जो परिणाम है वो सामने आ गया है। कानपुर में बीजेपी प्रत्याशी अरुण पाठक जीते हैं। एसपी के कमलेश यादव को 9,331 वोट से हराया है। बीजेपी प्रत्याशी अरुण पाठक को मिले 62,501 वोट। बड़ी खबर आपको कानपुर से बता रहे हैं, जहां कानपुर शिक्षक स्नातक एमएलसी चुनावों की मतगणना कानपुर में बीजेपी प्रत्याशी अरुण पाठक जीते। एसपी के कमलेश यादव को 9,331 वोट से हराया। बीजेपी प्रत्याशी अरुण पाठक को मिले 62,501 वोट।